जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel teaching with Anand Chauhan में। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं सामान्य ज्ञान की येलो बुक की सत्ताईसवीं क्लास। ऑलरेडी दोस्तों हमारी 26 क्लास अपलोड कर दी गई हैं और जिन दोस्तों ने अभी तक उन क्लासों को नहीं देखा है तो एक बार आप सभी प्यारे दोस्त प्लेलिस्ट में जाकर उन क्लासों को देख सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी लंबे समय से दोस्तों आपकी क्लास नहीं हो पा रही थी, तो दोस्तों आज आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें हम आप लोगों को संविधान में पेज बाय पेज दोस्तों आपका कंप्लीट करवा रहे हैं। और दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा रोचक जानकारी देने वाला हूं और साथ ही दोस्तों एक वीडियो में आपका और आएगा जिसमें आपका पूरा का पूरा संविधान कंप्लीट हो जाएगा। और इसके बाद दोस्तों हम ज्योग्राफी स्टार्ट भी करने वाले हैं बहुत ही जल्द। तो दोस्तों लंबे समय से तक आपकी क्लास ना हो पाने के कारण दोस्तों मैं बहुत ही ज़्यादा व्यस्त था, तो इस वजह से दोस्तों आपकी वीडियो नहीं आ पा रही थी। तो दोस्तों कोशिश करूंगा कि आप लोगों के लिए डेली एक जीके का वीडियो आए। आप लोगों ने बहुत से कैंडिडेट ने कमेंट करके कहा कि सर हमारा एमटीएस का पेपर है, SSC GD का पेपर है, एसएससी के और भी एग्ज़ाम लगे हुए हैं, तो आप जो है येलो बुक की बुक जो है कंप्लीट बुक आप हमें कंप्लीट करा दें, इसकी पूरी बुक कंप्लीट करा दें। तो दोस्तों मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा कि आपको जितनी जल्दी हो सके ये बुक कंप्लीट करवाऊंगा। जो आपसे वादा किया कि मैं बुक आपको कंप्लीट कराऊंगा। और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारी पिछली वीडियो को नहीं देखा तो एक बार आप प्लेलिस्ट में जाकर उन पिछली वीडियो को ज़रूर देखिएगा, आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगी। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो के स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें दोस्तों कि जिन दोस्तों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट किए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑन जरूर कर लीजिए लीजिएगा, जिससे कि हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन दोस्तों जब भी आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अपने आज के क्वेश्चन से। जैसा कि दोस्तों हमने पिछली वीडियो में आपसे कहा था कि हम जब भी स्टार्ट करेंगे तो पेज बाय पेज स्टार्ट करेंगे, तो आज हम दोस्तों पढ़ने वाले हैं लोक लेखा समिति के बारे में। किसके बारे में? जैसा कि दोस्तों संसद की वित्तीय समितियों के बारे में हम चर्चा कर चुके थे, तो उसी क्रम में दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं लोक लेखा समिति के बारे में। इसकी जो दोस्तों छब्बीसवीं क्लास है दोस्तों वो यहीं पे आपकी ऑफ की थी कि अगली वीडियो में आपको लोक लेखा समिति के बारे में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला पॉइंट है लोक लेखा समिति। यहाँ से दोस्तों आपको बेहतरीन इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए जाएंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए बेहद महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। तो एक भी पॉइंट मिस मत कीजिएगा दोस्तों। आप, आप कॉपी पेन साथ रख के बैठिएगा, जो भी यहाँ से आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट बताए जाएं उनको कॉपी में नोट जरूर कर लीजिएगा।
और दोस्तों आप लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी ये है कि जिन दोस्तों को इस बुक का फ्री पीडीएफ चाहिए, फ्री पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं, तो आपको हमारे Telegram group और टेलीग्राम चैनल दोनों का लिंक ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो आप जाकर हमारे Telegram group को ज्वाइन कर लीजिएगा। तो वहाँ पे आपको दोस्तों इस वीडियो का फ्री पीडीएफ मिल जाएगा। यदि आप किसी कारणवश यदि इसका फ्री पीडीएफ डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं तो दोस्तों आप हमें टेलीग्राम पे से पर्सनल मैसेज कर सकते हैं और इसका फ्री पीडीएफ आप हमसे ले सकते हैं। तो आप फ्री पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप हमें टेलीग्राम पे पर्सनल मैसेज भी कर सकते हैं और ऑलरेडी इस बुक का फ्री पीडीएफ टेलीग्राम पे पड़ा हुआ है, तो आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, पहला पॉइंट इसमें दिया गया है कि लोक लेखा समिति का प्राक्कलन समिति की जुड़वा बहन कहते हैं। अब एग्जाम में दोस्तों क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जाता है इस पर चर्चा करते हैं। दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए जा, पूछा जाएगा कि प्राक्कलन समिति की जुड़वा बहन किसे कहा जाता है, प्राक्कलन समिति की जुड़वा बहन किसे कहा जाता है, तो आपका दोस्तों जवाब आना चाहिए लोक लेखा समिति को। लोक लेखा समिति को। जस्ट अपोजिट क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम में बन सकता है कि लोक लेखा समिति की जुड़वा बहन कौन है, किसे कहा जाता है, तब आपका जवाब आएगा दोस्तों प्राक्कलन समिति को। याद रखिएगा, एग्जामिनर आपसे घुमा फिरा के भी क्वेश्चन पूछ सकता है। तो दोस्तों आपको दोनों बातें याद रखनी होगी कि प्राक्कलन समिति की जुड़वा बहन लोक लेखा समिति, लोक लेखा समिति की जुड़वा बहन प्राक्कलन समिति। उम्मीद है दोस्तों ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट जरूर कर लीजिएगा। अगला पॉइंट की ओर चलते हैं दोस्तों, इसमें 22 सदस्य होते हैं। स्टॉप करते हैं यहाँ से। आपको थोड़ा एक पॉइंट यहाँ पे समझना है कि लोक लेखा समिति में यदि आपसे पूछा जाए कि लोक लेखा समिति में सदस्यों की संख्या कितनी होती है, तो आपका जवाब आना चाहिए दोस्तों 22। कितनी होती है दोस्तों? 22 सदस्यों की संख्या होती है, जिसमें अब देखिए इन बाईसों सदस्यों में अब इसमें आपके 15 सदस्य जो होते हैं दोस्तों वो लोकसभा के होते हैं और बाकी के जो 7 सदस्य होते हैं वो किसके होते हैं? राज्यसभा से होते हैं। तो याद रखिएगा लोक लेखा समिति में कितने सदस्य होते हैं? टोटल होते हैं आपके 15 प्लस 7, बोल सकते हैं 15 प्लस 7। 15 आपके हो गए लोकसभा के और 7 हो गए दोस्तों आपके राज्यसभा के। याद रखिएगा 15 लोकसभा के और 7 राज्यसभा के सदस्य होते हैं। तो टोटल जो सदस्य हुए हमारे लोक लेखा समिति के 22 सदस्य होते हैं। उम्मीद है दोस्तों आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। चलिए एक बार इस पॉइंट को मैं फिर से रिपीट कर देता हूं ताकि दोस्तों आपको इस वीडियो को देखते ही देखते याद हो जाए हमेशा के लिए, और आने वाले एग्जाम में दोस्तों इन प्रश्नों को आप गलत ना करें।
तो याद रखिएगा लोक लेखा समिति में दोस्तों कुल बाईस सदस्य होते हैं, जिसमें पंद्रह लोकसभा के सदस्य होते हैं और सात आपके राज्यसभा के सदस्य होते हैं। क्लियर। चलिए अगला इंपॉर्टेंट लगाएंगे, इन सभी का कार्यकाल कितने के वर्ष का होता है दोस्तों? एक वर्ष का होता है। इसे लघु लोकसभा भी कहा जाता है। लघु, लघु मीन्स क्या होता है दोस्तों? छोटा, क्योंकि एक वर्ष का कार्यकाल है तो इसे दोस्तों लोक, लघु लोकसभा भी कहते हैं, क्योंकि इसका कार्यकाल ओनली वन ईयर का होता है। याद रखिएगा दोस्तों, काफ़ी लोग इस पर पाँच ईयर करेंगे और आपको ऑप्शन में ज़रूर मिलेगा, तो पाँच ईयर नहीं करना है। आपको याद रखना है दोस्तों कि लोक लेखा जो समिति में जो सदस्यों की संख्या होती है बाईस होती है, जिसमें पंद्रह लोकसभा के होते हैं, सात राज्यसभा के होते हैं, जिन सभी का कार्यकाल एक वर्ष के लिए होता है। इसी कारण दोस्तों इसको लघु लोकसभा भी कहा जाता है। क्लियर। चलिए उम्मीद है दोस्तों आपको ये पॉइंट आसानी से बिल्कुल सरल भाषा में समझ में आ गया होगा। तो अगले पॉइंट की ओर चलते हैं। अगला पॉइंट दोस्तों कह रहा है, इस समिति के अध्यक्ष को मनोनीत लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा किया जाता है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि लोक लेखा समिति में अध्यक्ष को कौन मनोनीत करता है, अध्यक्ष को मनोनीत कौन करता है? तो सीधी सी बात है कि इसमें बाईस सदस्य होते हैं जो लोकसभा राज्यसभा के होते हैं, जो कि इसमें लोकसभा का जो अध्यक्ष द्वारा ही मनोनीत किया जाता है। किसके द्वारा दोस्तों? लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा। नेक्स्ट, इस समिति का अध्यक्ष विरोधी दल का नेता होता है। इस समिति का किसका? लोक लेखा समिति का जो अध्यक्ष होता है वही विरोधी दल का नेता होता है। लोक लेखा समिति में राज्यसभा के सदस्यों को सह सदस्य माना जाता है तथा उन्हें मत देने का अधिकार नहीं होता है। मानते तो सह सदस्य हैं, सह सदस्य का मतलब होता है साथ में सदस्य रहते हैं, जो सदस्य यानी साथ में रहने वाले, जो साथ में रहने वाले सदस्य हैं उनको राज्यसभा के सदस्यों को सह सदस्य तो माना जाता है, लेकिन उन्हें दोस्तों वोट देने का अधिकार नहीं होता है। वो वोट नहीं दे सकते हैं। सदस्य तो हो सकते हैं, वो भी सह सदस्य, साथ में सदस्य तो हो सकते हैं, लेकिन इन्हें वोट देने का अधिकार नहीं होता है। ये दोस्तों लोक लेखा समिति में बताया गया है कि राज्यसभा के सदस्यों को सदस्य तो माना जाता है, लेकिन उन्हें मत देने का अधिकार नहीं होता है। तो मत कौन देगा? सिर्फ लोकसभा के सदस्य। क्लियर। चलिए अगले पॉइंट की ओर चलते हैं। अब यहाँ से दोस्तों स्टार्ट होते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर छोटे-छोटे पॉइंट दिए गए हैं जो कि बेहद इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम के लिए। तो यहाँ ये बुक आपके लिए दोस्तों बहुत ही ज़्यादा लाभकारी रहने वाली है। तो जिन दोस्तों ने इस बुक को परचेज कर रखा है ऑलरेडी तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं भी किया है तो आपका इसका फ्री पीडीएफ तो हम दे ही रहे हैं। और यदि आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आप हमें टेलीग्राम पे पर्सनल मैसेज कर सकते हैं और आप हमें ट्विटर आईडी पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक अबाउट सेक्शन में ऑलरेडी पहले से ही दिया गया है। तो आपका जो भी डाउट हो, जो भी पॉइंट हो, आपको हमारे प्रति जो भी हेल्प चाहिए तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं। चलिए अगला पॉइंट है लोक लेखा समिति के कार्यों के पहला पॉइंट दिया गया है, यह समिति भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक, जिसको बोलते हैं दोस्तों सी ए जी, जिसको बोलते हैं कैग, क्या बोलते हैं कैग, नियंत्रक महालेखा परीक्षक द्वारा किए गए कार्यों की जांच करती है। ये दोस्तों लोक लेखा समिति का कार्य होता है। यदि आपसे कोई अचानक पूछ दे कि लोक लेखा समिति का कार्य क्या होता है, लोक लेखा समिति का कार्य सीधे बता सकते हो कि नियंत्रक महालेखा परीक्षक द्वारा किए गए कार्यों की जांच करना। नियंत्रक महालेखा परीक्षक जिसको कैग बोलते हैं, कैग द्वारा जो भी कार्य किए गए हैं उनकी जांच करना लोक लेखा समिति का कार्य होता है। इसमें सदस्यों की संख्या बाईस होती है, पंद्रह आपके लोकसभा के होते हैं, सात आपके राज्यसभा के होते हैं, जिसमें से राज्यसभा के सदस्यों को सह सदस्य तो माना जा सकता है, लेकिन इन्हें वोट देने का अधिकार नहीं है। तो आप दोस्तों ऐसी आसान सी सरल भाषा में समझा सकते हैं और आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। यदि आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है तो आप आसानी से दोस्तों ऐसे क्वेश्चनों को सॉल्व कर सकते हैं और आपको गलत नहीं करना है। अगले पॉइंट की ओर चलते हैं कि भारत सरकार द्वारा खर्च की गई राशियों पर लेखाओं की जांच करता है, यानी भारत सरकार द्वारा जो भी खर्च की गई धनराशि है उस पर लेखाओं की जांच करना कि कितनी राशि किस जगह खर्च हुई है, कितनी लागत आई है। क्लियर। अगला पॉइंट है कि संसद द्वारा किए गए अतिरिक्त व्यय, व्यय मीन्स खर्चा की जांच करती है, यानी कि संसद द्वारा अतिरिक्त व्यय, जो अतिरिक्त आपका जो खर्च हुआ है उसकी भी जांच लोक लेखा समिति के द्वारा ही की जाती है। अगले पॉइंट की ओर चलते हैं, समिति राष्ट्रपति के वित्तीय मामलों की भी जांच करती है। समिति राष्ट्रपति यानी राष्ट्रपति के जो वित्तीय मामले होते हैं उनकी भी जांच दोस्तों लोक लेखा समिति द्वारा ही किया जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, नोट कर लीजिएगा। लोक लेखा समिति द्वारा क्या-क्या कार्य किए जाते हैं? समिति राष्ट्रपति के वित्तीय मामलों की भी जांच करती है और जो बाकी की जो धनराशियां हैं किसमें कितना व्यय हुआ है उनकी भी जांच करती है और नियंत्रक महालेखा परीक्षक द्वारा जो भी आपके कार्य किए गए हैं उनकी भी जांच करती है। क्लियर। चलिए अगले पेज की ओर चलते हैं दोस्तों। यहाँ से हमारा एक पेज कंप्लीट होता है। अगला पेज के इसमें दोस्तों नोट देकर आपको एक पॉइंट समझाया गया है। आप याद रखिएगा, जब भी कोई बुक आए, बुक में आपको नोट या कोई लाल हेडिंग्स, लाल कलर की हेडिंग से जो भी आपको नोटिस वहाँ पर दिया जाए तो उसको दोस्तों आप ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि वो ऐसे पॉइंट होते हैं जो कि दोस्तों बेहद इंपॉर्टेंट होते हैं। आपको दोस्तों ये जो बॉक्स में ये पॉइंट दिया गया है तो इसको अपनी कॉपी में ज़रूर नोट कीजिएगा, ये आपके लिए दोस्तों बेहद इम्पोर्टेंट पॉइंट है। जब बुक में नोट करके दिया गया है तो समझ लेना इसमें ज़रूर कुछ ना कुछ खास बात दी गई है। कहा गया है कि लोक लेखा समिति अपने प्रतिवेदन लोकसभा को दे देती है, जिससे कि जो अनियमितताएं उसके ध्यान में आई हैं उन पर संसद में बहस हो और उन पर प्रभावी कदम उठाए जा सकें। समझ रहे हैं दोस्तों? यानी कि दोस्तों यहाँ से आपके क्वेश्चन बनने वाले हैं हंड्रेड परसेंट। अब किस एग्ज़ाम में बन जाए ये तो दोस्तों नहीं कहा जा सकता है, लेकिन आपके एग्ज़ाम में ज़रूर बनेंगे। याद रखिएगा, किसी भी आपके एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे छोटा एग्ज़ाम हो या बड़ा एग्ज़ाम हो, आपके दोस्तों सामान्य ज्ञान से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनते हैं, वो भी संविधान से। संविधान से मोस्टली क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। दोस्तों आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बनने की हंड्रेड परसेंट संभावना है, क्योंकि क्वेश्चन आपके से पूछा जा सकता है कि लोक लेखा समिति अपना प्रतिवेदन किसको देती है? लोकसभा को देती है, राज्यसभा को देती है, विधानसभा को देती है, विधान परिषद के सदस्यों को देती है। तो दोस्तों आपके ऐसे ऑप्शन देखने को मिलते हैं, तो आपको दोस्तों उस समय क्या होता है, आपको सही विकल्प चुनना होता है। तो याद रखिएगा दोस्तों, लोक लेखा समिति अपना प्रतिवेदन लोकसभा को ही देगी। किसको देगी? लोकसभा को ही देती है, जिससे कि इसमें जो भी अनियमितताएं दी गई हैं वो ध्यान में लाई जाएं और संसद में दोस्तों बहस हो और उन पर प्रभावी कदम यानी उन पर महत्वपूर्ण कदम उठाए जा सकें। तो लोक लेखा समिति प्रतिवेदन अपना सिर्फ लोकसभा को ही देगी। याद रखिएगा। उम्मीद है दोस्तों आपको कहने का मेरे मतलब और ये पॉइंट आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं बिना देरी के। अब बढ़ते हैं पंचायती राज व्यवस्था के आधार पर। इस पर भी दोस्तों अहम चर्चा कर लेते हैं। मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए, क्योंकि ये सारी बुक में दोस्तों बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि 140 पेज की, ये 140 पेज की दोस्तों बुक है जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए दोस्तों रामबाण सिद्ध रहेगी। तो इस बुक को आप ज़रूर अच्छे से पढ़िएगा, और आपने यदि इस बुक को कंप्लीट पढ़ भी लिया है तो इसका बार बार आप रिवीजन भी करते जाइएगा, नहीं तो आप दोस्तों भूल जाएंगे, क्योंकि आज की डेट में दोस्तों कंपटीशन बहुत हाई लेवल पर है। आप जितना एक्सपीरियंस रखेंगे, जितनी प्रैक्टिस कर लेंगे, उतना आपके लिए बेटर रहेगा। चलिए पॉइंट दोस्तों दिया गया है कि भारत में पंचायती राज का आरंभ 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को भारत के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा राजस्थान राज्य के नागौर जिले में हुआ था। पहला पॉइंट दोस्तों आपका इम्पोर्टेंट है। आपसे पूछा जाता है कि पंचायती राज का आरंभ कब हुआ था, तो दोस्तों आपका जवाब आना चाहिए 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। कब हुआ था दोस्तों? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज का आरंभ हुआ था। और किसने किया था? भारत के प्रथम प्रधानमंत्री। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन है? पंडित जवाहरलाल नेहरू। कहाँ किया था? राजस्थान। राजस्थान के राज्य के नागौर जिले में। राजस्थान राज्य के नागौर जिले में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को पंचायती राज का प्रारंभ किया था। उम्मीद है दोस्तों आपके ये पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे और आप अपनी कॉपी में नोट्स भी बना रहे होंगे।
याद रखिएगा आपको नोट्स कैसे बनाना है, नोट्स बनाते ही मत रहिएगा, उनको रिवीजन भी करते रहिएगा। नोट्स बना रहे हैं आपको बहुत अच्छी बात है, लेकिन उनका रिवीजन भी करना होता है, नहीं तो आप दोस्तों यदि रिवीजन नहीं करोगे तो दोस्तों आपको आज याद रहेगा, कल याद रहेगा, परसों तक में आप भूल जाओगे। तो आपको दोस्तों नोट्स बनाते रहना है, साथ में उनका रिवीजन भी करते रहना है, तभी जाके दोस्तों आपकी जो तैयारी है वो बेहतरीन हो पाएगी। ठीक है, तो दोस्तों नोट आपको कैसे बनाना है कि पंचायती राज का आरंभ हुआ, डैश करके लिखेंगे 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। अब इसी के नीचे लिखना है कि पंचायती राज का आरंभ किसने किया, डैश करके लिखेंगे पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। इसी प्रकार आपको फिर लिखना है क्वेश्चन को पॉइंट बना के कि पंचायती राज का किस स्थान में, मतलब किस जगह आरंभ हुआ, तो राजस्थान राज्य के नागौर जिले से। क्लियर। चलिए अगले पॉइंट की ओर चल, चलते हैं दोस्तों। आंध्र प्रदेश में 11 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज का गठन हुआ। कब हुआ? आंध्र प्रदेश में। कब हुआ? 11 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज का गठन हुआ। पंचायती राज बलवंत राय मेहता समिति, इससे काफ़ी लोग भली भांति परिचित होंगे। बलवंत राय मेहता समिति को सिफारिश पर लगाया गया था और यह समिति उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में इसका गठन हुआ या गठित की गई। कब? उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी को। याद रखिएगा उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी को बलवंत राय मेहता समिति। क्लियर। अगला पॉइंट है कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायती राज से संबंधित है। इसको इम्पोर्टेंट लगाएंगे, इसको एक बॉक्स में बंद कर लेते हैं क्योंकि दोस्तों आप सबको क्लियर हो जाए कि ये पॉइंट आप लोगों के लिए कितना इम्पोर्टेंट रहने वाला है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन, क्वेश्चन पूछा जाता है कि पंचायती राज किस संविधान संशोधन से संबंधित है या पंचायती राज संबंधित है। आपको ऑप्शन दे दिए जाएंगे तिहत्तर, चौहत्तर, पचहत्तर, छिहत्तर संविधान संशोधन। तो आपका दोस्तों जवाब आना चाहिए तिहत्तरवां संविधान संशोधन। कौन सा दोस्तों? तिहत्तरवां संविधान संशोधन। तिहत्तरवां संविधान संशोधन दोस्तों ये पंचायती राज से संबंध रखता है। अगला पॉइंट है दोस्तों, पंचायती राज का प्रावधान संविधान के भाग नौ के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस में किया गया है तथा अनुसूची ग्यारहवीं ग्यारह भी पंचायती राज से संबंधित है। क्लियर। याद रखिएगा दोस्तों, पंचायती राज का जो प्रावधान है संविधान के भाग नौ में आर्टिकल दो सौ तैंतालीस से और अनुसूची ग्यारह में पंचायती राज से संबंधित है। तो इन तीनों पॉइंटों को आप नोट बनाकर जरूर छाप लीजिएगा, कॉपी और अपने माइंड दोनों में। पंचायती राज का प्रावधान भाग नौ, पंचायती राज का प्रावधान आर्टिकल दो सौ तैंतालीस, पंचायती राज का प्रावधान अनुसूची ग्यारह। तो आपको दोस्तों ऐसे ऐसे करके कुछ तीन प्रश्नों के आपको पॉइंट बना के लिखने हैं। ये पॉइंट इसमें एक दिया गया, आपके क्वेश्चन इसमें तीन दिए गए हैं। क्लियर। चलिए अगले पॉइंट की ओर चलते हैं। तिहत्तरवां संविधान संशोधन की मुख्य बातें। तो मुख्य बातें समझ गए दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है।
यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका पहला पॉइंट दिया गया है, इसमें पंचायती राज के त्रिस्तरीय, त्रिस्तरीय का मतलब तीन स्तर ढांचे का प्रावधान किया गया है। ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत, प्रखंड स्तर पर पंचायत समिति तथा जिला स्तर पर जिला परिषद के गठन की व्यवस्था की गई है। यानी कि दोस्तों इसको तीन ढांचों में प्रावधान को दर्शाया गया है कि ग्राम स्तर पर यानी गांव है उसमें क्या होगी, गांव पंचायत होगी, ग्राम पंचायत होगी। प्रखंड स्तर पर पंचायत समिति बोलेंगे और जिला स्तर पर जिला परिषद के गठन की व्यवस्था की गई है। इनके यदि कार्यकाल की दोस्तों यदि बात की जाए तो इनका कार्यकाल जो होता है दोस्तों वो पाँच वर्ष के लिए होता है। कितने के लिए? पाँच वर्ष के लिए, जिसमें दोस्तों एक तिहाई महिलाओं को आरक्षण की व्यवस्था की गई है। यानी कि दोस्तों एक बटे तीन हिस्सा जो है वो महिलाओं के दोस्तों आरक्षण की व्यवस्था की गई है। जितनी भी महिलाएं हैं उनको दोस्तों एक तिहाई आरक्षण की व्यवस्था की गई है और इनका कार्यकाल पाँच वर्ष के लिए निर्धारित किया गया है। चौथा पॉइंट दिया गया है दोस्तों, इम्पोर्टेंट लगाएंगे, पंचायत भंग होने पर छः महीने के अंदर निर्वाचन होंगे। कितने महीने के अंदर दोस्तों? छः महीने के अंदर। याद रखिएगा क्वेश्चन पूछा जाता है कि पंचायत भंग होने पर निर्वाचन कितने दिन के अंदर होंगे या कितने दिनों में हो सकते हैं, तो आपका आंसर आना चाहिए छः माह तक। क्लियर। चलिए एक नोट लगाएंगे आप सभी लोग। तिहत्तरवां संविधान संशोधन के बाद पंचायती राज अधिनियम का निर्माण करने वाला प्रथम राज्य कर्नाटक है। याद रखिएगा इस स्टेट को दोस्तों आप अपने आंखों में छाप लीजिएगा कि कर्नाटक एक ऐसा राज्य है जो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के बाद पंचायती राज अधिनियम का निर्माण करने वाला पहला राज्य बना। क्लियर। चलिए जो भी दोस्तों यदि आपका डाउट लग रहा हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में आसानी से बेझिझक पूछ सकते हैं, जिसका आपको जवाब तुरंत दिया जाएगा। अगला पॉइंट है चौहत्तरवां संविधान संशोधन। यह संशोधन नगर पालिकाओं से संबंधित है। इसके द्वारा संविधान के भाग नौ का और अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस एवं बारहवीं अनुसूची का प्रावधान किया गया है, जिसमें दोस्तों कुल अट्ठारह विषय दिए गए हैं। कितने विषय दिए गए हैं? कुल अठारह विषय दिए गए हैं। याद रखिएगा भाग नौ का आर्टिकल दो सौ तैंतालीस, अनुसूची बारह और विषय अठारह। क्लियर। तो छाप लीजिएगा अपनी कॉपी में। अगले पॉइंट की ओर चलते हैं दोस्तों, चौहत्तरवां संविधान संशोधन की मुख्य बातें, इस पर भी दोस्तों चर्चा कर लेते हैं। संविधान के चौहत्तरवें संविधान संशोधन में कहा गया है कि नगर पालिकाओं में महिलाओं के लिए एक तिहाई यानी कि एक बटे तीन भाग स्थान आरक्षित है। जैसा कि अभी हमने आपको एक पॉइंट में बताया था कि महिलाओं के लिए एक तिहाई आरक्षण की व्यवस्था की गई है।
तो चौहत्तरवें संविधान संशोधन में भी यही कहा गया है कि नगर पालिकाओं में महिलाओं के लिए एक तिहाई भाग स्थान आरक्षित है। अगला पॉइंट, नगर पालिकाओं में अनुसूचित जाति तथा जनजाति के लिए भी आरक्षण की व्यवस्था की गई है। जितने भी दोस्तों अनुसूचित जाति और जनजाति के कैटेगरी के लोग हैं उनको दोस्तों आरक्षण की व्यवस्था की गई है, उन लोगों को आरक्षण मिलेगा। चलिए अगले पॉइंट की ओर चलते हैं। नगरीय संस्थाओं का कार्यकाल पाँच वर्ष का होगा। विघटन पर स्थिति में छः महीने के अंदर चुनाव कराना है। यानी कि दोस्तों इनका कार्यकाल भी दोस्तों कितने का होता है? पाँच वर्ष का। पाँच वर्ष का दोस्तों इनका कार्यकाल होता है और इन्हें छः महीने के अंदर, कितने महीने के अंदर दोस्तों? छः महीने के अंदर चुनाव कराना भी होता है, वो भी विघटन की स्थिति में। क्लियर। चलिए अगला पॉइंट है दोस्तों भारत के राष्ट्रीय चिन्ह। आप लोगों को दोस्तों मालूम होना चाहिए कि भारत का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है और भारत का जो राष्ट्रीय चिन्ह है उसकी लंबाई और चौड़ाई के बारे में अनुपात भी आप लोगों को पता होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आप सभी जानते हैं भारत का राष्ट्रीय चिन्ह पहला है भारतीय ध्वज। ध्वज मीन्स क्या होता है? झंडा बोल सकते हैं। और अपने भारत देश का झंडा कौन सा है? तिरंगा। तीन पट्टियों वाला तिरंगा, तीन पट्टियों वाला तिरंगा भारत का राष्ट्रीय ध्वज है, नेशनल फ्लैग ऑफ इंडिया। ध्वज की लंबाई व चौड़ाई का अनुपात, ये आपसे एग्जाम में दोस्तों अक्सर पूछा जाता है कि राष्ट्रीय भारतीय ध्वज की चौड़ाई का अनुपात क्या है। अब अनुपात चौड़ाई और क्या होती है? लंबाई गुणे चौड़ाई, यानी कि दोस्तों आपकी लंबाई और चौड़ाई का अनुपात आपसे पूछा गया है। तो आप लोगों को दोस्तों हर एक कैंडिडेट को पता होना चाहिए कि जो राष्ट्रीय ध्वज है उसकी चौड़ाई का अनुपात कितना होता है, लंबाई और चौड़ाई का तीन अनुपात दो। कितना होता है दोस्तों? तीन अनुपात दो, तीन लंबाई होती है और दो चौड़ाई होती है। क्लियर। अगला पॉइंट है भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को प्रारूप 22 जुलाई 1947 को अपनाया। सफ़ेद पट्टी की बीच में नीला रंग का चक्र है, आप सभी जानते हैं कि जिसमें 24 तीलियां हैं तथा इस चक्र को सारनाथ के अशोक स्तंभ से बने चक्र से लिया गया है। याद रखिएगा दोस्तों, आपसे कोई भी अचानक क्वेश्चन पूछ भी सकता है, नॉर्मल मौखिक क्वेश्चन पूछ सकता है, आपके एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि आप एक भारत के नागरिक होने के नाते तो दोस्तों आप लोगों को इन छोटी-छोटी जानकारियों का पता होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। याद रखिएगा, भारतीय संविधान ने राष्ट्रीय ध्वज कब अपनाया? 22 जुलाई 1947 को। राष्ट्रीय ध्वज के चक्र में कितनी तीलियां हैं? 24। और यह चक्र कहाँ से लिया गया है? आप जानते हैं सारनाथ में अशोक स्तंभ के बने चक्र से लिया गया है। क्लियर। चलिए अगला पॉइंट है राष्ट्रीय ध्वज का केसरिया रंग। अब आप देखिए झंडे में दोस्तों कितने रंग होते हैं। आप दोस्तों काफ़ी लोग कंफ्यूज होंगे कि झंडे में तो तीन रंग होते हैं, केसरिया, सफ़ेद और हरा। लेकिन दोस्तों केसरिया, सफ़ेद और हरा ये तो रंग होते हैं, लेकिन दोस्तों आपके बीच में एक रंग होता है चक्र का। चक्र का रंग कैसा होता है, बहुत से लोग काला बताते हैं, कुछ लोग नीला बताते हैं। तो आपका दोस्तों क्लियर बता दूं कि काला रंग का चक्र नहीं होता है, चक्र जो होता है नीले रंग का होता है, जिसमें दोस्तों आपकी चौबीस तीलियां होती हैं। तो हम कह सकते हैं दोस्तों तिरंगे में चार कलर होते हैं, लेकिन मुख्यतः पूछा जाए तो मुख्य तीन होते हैं। वैसे तो आपके ऑलरेडी चार कलर होते हैं, कौन कौन से? केसरिया, सफ़ेद, हरा और नीला। लेकिन मुख्यतः आपकी यदि बात की जाए तो ओनली तीन रंग होते हैं, केसरिया, सफ़ेद और हरा। उम्मीद है दोस्तों आप समझ चुके होंगे। तो इसमें कहा गया है कि राष्ट्रीय ध्वज का केसरिया रंग दोस्तों जागृति, शौर्य और त्याग का है, और सफ़ेद रंग जो है वो दोस्तों सत्य एवं पवित्रता का है, एवं हरा रंग जीवन और समृद्धि का प्रतीक है। आप लोगों को दोस्तों भारत के जित अपना जो राष्ट्रीय ध्वज है उसके दोस्तों रंग का क्या प्रतीक है ये आप सभी को दोस्तों पता होना चाहिए। उम्मीद है दोस्तों ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। चलिए अगले पॉइंट की ओर चलते हैं। राष्ट्रीय ध्वज का संविधान सभा में हंसा मेहता ने प्रस्तुत किया। राष्ट्रीय ध्वज को संविधान सभा में किसने प्रस्तुत किया? अब तक का सबसे ज़्यादा मोस्ट इम्पॉर्टेंट कह सकते हैं इस क्वेश्चन को, सबसे ज़्यादा मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के थ्रू। राष्ट्रीय ध्वज को संविधान सभा में किसने प्रस्तुत किया, बता सकते हैं आप कोई कैंडिडेट? क्या आप लोग मुझे बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में? जल्दी से लाइव चैट में आप लोग कमेंट करिएगा, मैं आप सभी की कमेंट भी देख रहा हूँ कि राष्ट्रीय ध्वज को संविधान सभा में किसने प्रस्तुत किया। तो याद रखिएगा हंसा मेहता ने। किसने प्रस्तुत किया दोस्तों? हंसा मेहता ने राष्ट्रीय ध्वज को संविधान सभा में प्रस्तुत किया था। क्लियर? चलिए अगला पॉइंट है, जनवरी 2004 को एक महत्वपूर्ण विनिर्णय में उच्चतम न्यायालय ने यह घोषणा की संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक आ के अधीन राष्ट्रीय ध्वज फहराना नागरिकों का मूल अधिकार है। नागरिकों का मूल अधिकार है, यानी कि दोस्तों राष्ट्रीय ध्वज फहराना कोई आम बात नहीं, बल्कि अपने एक मूल अधिकार है कि हम राष्ट्रीय ध्वज को फहरा सकते हैं। अगला है, राष्ट्रीय ध्वज को राष्ट्रीय शोक के समय झुका दिया जाता है। दोस्तों जब राष्ट्रीय शोक होता है, नेशनल शोक होता है, तब दोस्तों हमारे तिरंगे झंडे को झुका दिया जाता है हल्का सा। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति व प्रधानमंत्री का निधन हो जाने पर संपूर्ण देश में दोस्तों राष्ट्रध्वज को बारह दिनों के लिए झुका दिया जाता है। कितने दिनों के लिए? बारह दिनों के लिए। यदि आपसे पूछा जाए कि अचानक से किसी राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या प्रधानमंत्री का अचानक से निधन हो जाता है तो दोस्तों राष्ट्रीय ध्वज को कितने दिनों के लिए झुकाया जाता है? तो याद रखिएगा दोस्तों बारह दिनों के लिए। कितने दिनों के लिए? बारह दिनों के लिए दोस्तों झुका दिया जाता है। क्लियर? चलिए अगले पॉइंट की ओर चलते हैं। पूर्व राष्ट्रपति एवं पूर्व प्रधानमंत्री व पूर्व उपराष्ट्रपति के निधन हो जाने पर राष्ट्रीय ध्वज कितने दिनों के लिए झुका दिया जाता है? सबका दोस्तों अलग अलग दिन है, सात दिनों के लिए। जब कोई पूर्व राष्ट्रपति, यानी हम कह सकते हैं यदि प्रेजेंट में जो राष्ट्रपति हैं, प्रेजेंट में उपराष्ट्रपति हैं, प्रेजेंट में जो प्रधानमंत्री हैं, यदि अचानक से उनका निधन हो जाता है तो दोस्तों आपका बारह दिनों के लिए तिरंगा को झुका दिया जाएगा। लेकिन यदि उसकी जगह पूर्व के राष्ट्रपति, जो पहले राष्ट्रपति रह चुके हों, पहले प्रधानमंत्री रह चुके हों या पहले उपराष्ट्रपति रह चुके हों, कहने का मतलब पूर्व राष्ट्रपति और पूर्व प्रधानमंत्री और पूर्व उपराष्ट्रपति के निधन हो जाने पर राष्ट्रीय ध्वज को सात दिनों के लिए झुका दिया जाता है। क्लियर। अगला पॉइंट दोस्तों कहा गया कि भारत के राष्ट्रीय ध्वज का पहली बार प्रदर्शन 14 अगस्त 1947 को मध्यरात्रि में हुआ था। कब हुआ था दोस्तों? मध्यरात्रि में, यानी कि रात मध्यरात्रि में हुआ था। कब हुआ था? 14 अगस्त 1947 ईस्वी को। क्लियर। चलिए अगला पॉइंट है राष्ट्रीय गीत। आप सभी जानते हैं कि राष्ट्रीय गीत कौन सा है हमारा। अब देखिए यहाँ पे काफ़ी लोग कंफ्यूज होंगे। एक क्वेश्चन आप, आप लोग कमेंट हमें वीडियो के लास्ट में कमेंट में ज़रूर आप सभी दोस्त ज़रूर बताइएगा मुझे। आप लोग कमेंट नहीं करते हैं। आप लोगों को जितनी भी जानकारी हो, आप लोगों को जनरल नॉलेज, जनरल स्टडीज से जो भी जानकारी हो, कौन सा डे कब मनाया जाता है, किस युद्ध की में किसकी विजय हुई, कौन युद्ध कब लड़ा गया, तो आप हमें लोग सभी प्यारे दोस्त कमेंट में इन चीज़ों को ज़रूर लिखा कीजिएगा, जिससे कि दोस्तों आप जब भी लिखें तो आपको क्या होता है कि दोस्तों जब भी हम कोई नोट बनाते हैं, कोई चीज़ लिखते हैं, वो हमेशा हमें याद रहती है। तो आप लोग लिखेंगे, भले ही आप गूगल से देख के कैसे भी करके लिखें, लेकिन दोस्तों जब आप लिखेंगे ना तो उस चीज़ की जानकारी आपको भी मिलेगी। जो भी कैंडिडेट हमारे चैनल पर आएगा, कमेंट देखेगा तो आपकी कमेंट को लाइक भी करेगा, देखेगा तो उसको भी दोस्तों बेनिफिट मिलेगा। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में आप सामान्य ज्ञान के कुछ प्रश्न को, प्रश्नों और उत्तरों को जरूर नोट करिएगा, जरूर इसमें लिखिएगा। तो आप लोगों के लिए दोस्तों दो प्रश्न बताने हैं आप कमेंट बॉक्स में कि भारत का राष्ट्रीय गीत क्या है और भारत का राष्ट्रीय गान क्या है। राष्ट्रीय गीत और राष्ट्रीय गान में बहुत अंतर है। काफ़ी लोग राष्ट्रीय गीत को राष्ट्रीय गान समझते हैं और राष्ट्रीय गान को राष्ट्रीय गीत समझते हैं। तो भारत का राष्ट्रीय गीत और राष्ट्रीय गान क्या है, तो ये आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैं एक एक कैंडिडेट की सभी की कमेंट को चेक करूंगा। तो याद रखिएगा भारत दोस्तों, इन्हीं के द्वारा रचित वंदे मातरम को राष्ट्रीय गीत के रूप में आंसर तो आप लोगों को यहीं से मिल जाएंगे, लेकिन फिर भी दोस्तों आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। तो राष्ट्रीय गीत किसने लिखा था दोस्तों? बंकिम चंद्र चटर्जी ने, जो कि एक दोस्तों क्या है, नोवेल। नोवेल मीन्स क्या होता है, उपन्यास, जो कि एक उपन्यास है। इन्होंने आनंद मठ में इन्हीं के द्वारा रचित वंदे मातरम को राष्ट्रीय गीत के रूप में 24 जनवरी 1950 को इसको स्वीकार किया गया। यानी कि दोस्तों आपका राष्ट्रीय गीत क्या है, वंदे मातरम, वंदे मातरम। क्लियर। अगला पॉइंट है, इस गीत को सबसे पहले अठारह सौ छियानवे ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया और इस गाने की समय सीमा एक मिनट पाँच सेकंड है। अब देखिए दोस्तों, याद रखिएगा, सबसे बड़ी बात तो आपको बता दें कि जो हमारा राष्ट्रीय गान होता है, जो हमारा राष्ट्रीय गान है वो होता है दोस्तों बावन सेकंड का। कितने का होता है? बावन सेकंड का। लेकिन दोस्तों हमारा जो राष्ट्रीय गान है, सॉरी राष्ट्रीय गीत है, वो होता है एक मिनट और पाँच सेकंड, एक मिनट और पाँच सेकंड का होता है। याद रखिएगा दोस्तों, एक मिनट पाँच सेकंड का होता है। लेकिन एक मिनट पाँच सेकंड का राष्ट्रीय गीत होता है, लेकिन राष्ट्रीय गान जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता, तो ये हमारा दोस्तों बावन सेकंड का होता है। क्लियर। एक पॉइंट दोस्तों नोट करके कहा गया है कि भारतीय संसद के अधिवेशन का प्रारंभ जन गण मन से और समापन वंदे मातरम के गायन से होता है। स्टार्टिंग जनगण मन से और समापन वंदे मातरम से। क्लियर। चलिए अब बात आती है दोस्तों राष्ट्रीय गान की। आप सभी जानते हैं कि राष्ट्रीय गान के रचयिता कौन है? रविंद्रनाथ ठाकुर। रविंद्रनाथ ठाकुर द्वारा रचित जनगण मन संविधान सभा ने 24 जनवरी 1950 को भारत का राष्ट्रगान स्वीकार किया। आपसे यदि एग्जाम में यदि क्वेश्चन पूछ दिया जाए कि जनगण मन को संविधान में कब दोस्तों अंगीकार किया गया या कब स्वीकार किया गया, तो दोस्तों आप आसानी से बता सकते हैं कि जनगण मन को संविधान सभा ने 24 जनवरी 1950 को भारत का राष्ट्रीय गान स्वीकार किया या अंगीकार किया। क्लियर। चलिए अगला पॉइंट, इसको गाने का समय बावन सेकंड है तथा संक्षिप्त अवधि 20 सेकंड है। इसकी संक्षिप्त अवधि जो है वो 20 सेकंड की है और इसको गाने का जो समय है वो आपका बावन सेकंड है। याद रखिएगा। क्लियर। जबकि आपका राष्ट्रीय राष्ट्रीय गीत है वो एक मिनट पाँच सेकंड का है और राष्ट्रीय गान बावन सेकंड का। अगला पॉइंट है, यह सबसे पहले 27 दिसंबर। क्वेश्चन को दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज आप लोगों के लिए क्लास दोस्तों बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन रहने वाली है। जो भी कैंडिडेट ने इस वीडियो को कंप्लीट शुरू से एंड तक देख लिया ना, तो दोस्तों उसको बहुत ही अच्छी जानकारी मिली और वहाँ से वो अपने एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंट दोस्तों दो नंबर पक्के कर रहा है वो जिस कैंडिडेट ने। और अभी आपको बता दें कि जो भी कैंडिडेट इस वीडियो को कंप्लीट देखेगा ना, तो उसको एग्ज़ाम में दोस्तों बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा दोस्तों बेनिफिट मिलने वाला है एग्ज़ाम में। याद रखिएगा आप किस एग्ज़ाम में, अब ये दोस्तों नहीं बता सकता हूँ कि आपके किस एग्ज़ाम में कौन सा क्वेश्चन आ जाए, लेकिन आपको बेनिफिट ज़रूर मिलेगा, आपको जानकारी मिलेगी और आपके आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं में हेल्प मिलेगी। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। और आप लोग दोस्तों वीडियो को लाइक वाइक भी कर दिया करो और कमेंट सेक्शन में वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ये भी लिख दिया करो, ठीक है।
चलिए अगला पॉइंट कहा गया है कि इसको भारत भाग्य विधाता शीर्षक से प्रकाशित किया गया है। कि जब राष्ट्रों में राष्ट्रीय गान गाते हैं तो राष्ट्रीय गान में क्या होता है कि जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जो आपका भारत भाग्य विधाता यह दोस्तों एक शीर्षक है जो कि इसी शीर्षक से प्रकाशित किया गया है। क्लियर। चलिए यहाँ से दोस्तों अब हमारा एक पेज कंप्लीट होता है। ऑलरेडी दोस्तों अब तक हमने जब से ये बुक हमने स्टार्ट किए अब तक दोस्तों हम 55 पेजों को कवर कर चुके हैं, जबकि इस बुक में टोटल 140 पेज हैं। 140 पेजों में से दोस्तों आप टेंशन मत लीजिएगा, आप लोगों की बुक मैं ज़रूर जल्द से जल्द कंप्लीट करवाऊंगा। क्लियर। चलिए अगला पॉइंट है दोस्तों भारत के राष्ट्रीय प्रतीक। आप सभी जानते हैं अशोक स्तंभ क्या है, हमारा भारत का राष्ट्रीय प्रतीक है अशोक स्तंभ। क्लियर। भारत का राष्ट्रीय प्रतीक, भारत का राष्ट्रीय प्रतीक सभी जानते हैं क्या है, अशोक स्तंभ है। इसमें तो बताने वाली बात नहीं है। पहला पॉइंट दिया गया है कि भारत का राष्ट्रीय प्रतीक सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ के सिंह स्तंभ के शीर्ष भाग की अनुकृति है। क्लियर। चलिए अगला पॉइंट, भारत सरकार ने इसे 26 जनवरी 1950 को अपनाया। प्रतीक के नीचे मुंडकोपनिषद में लिखा सूत्र सत्यमेव जयते देवनागरी लिपि में लिखा गया है। ये क्वेश्चन दोस्तों अब तक के जितने भी एग्जाम हुए हैं कॉम्पिटेटिव, चाहे आप एसएससी का पेपर उठा के देख लीजिए, MTS, CGL, CHSL, UP police, SSC GD, चाहे आपका एयरफोर्स हो, नेवी हो, कोई भी एग्जाम हो, ये मुंडकोपनिषद इतनी बार दोस्तों ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है कि अब तक दोस्तों ना जाने कितने एग्जामों में काफ़ी बार पूछा गया। आपके आरआरबी, एनटीपीसी, ग्रुप डी सभी में आ चुका है ये क्वेश्चन। कोई भी प्रैक्टिस सेट उठा के देख लेना, आपको ये क्वेश्चन 100% सभी प्रैक्टिस सेटों में देखने को मिलेगा, चाहे आपका छोटा एग्जाम हो चाहे बड़ा एग्जाम हो। आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है, मुंडकोपनिषद से। कहाँ से लिया गया है? मुंडकोपनिषद से सत्यमेव जयते लिया गया है। अब यहाँ से आपको दोस्तों नया क्वेश्चन की जानकारी आपको दे दूं कि आपसे कब जरूरी नहीं कि आपसे यही पूछ दिया जाए कि सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया, मुंडकोपनिषद से। आपको तो सोचा कि मुझे पता था, लेकिन यदि उसने ज़्यादा दिमाग लगा दिया एग्जामिनर ने, यदि आपसे उसने पूछ दिया कि सत्यमेव जयते किस लिपि में लिखा गया है, तब आप क्या बताएंगे, देवनागरी। किस लिपि में दोस्तों याद रखिएगा, देवनागरी लिपि में मुंडकोपनिषद लिखा गया है, जो कि दोस्तों लिखा गया सूत्र क्या उसका, सत्यमेव जयते। अशोक स्तंभ के नीचे भी आपने देखा हो चक्र पर जहाँ बना होता है वहाँ पर क्या लिखा होता है, सत्यमेव जयते। क्लियर। चलिए अगला पॉइंट है दोस्तों राष्ट्रीय कैलेंडर। हमारा राष्ट्रीय कैलेंडर क्या है, नेशनल कैलेंडर। याद रखिएगा दोस्तों हमारा भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर क्या है, शक संवत पर आधारित है। किस पर आधारित है, शक संवत पर आधारित है।
शक संवत पर आधारित है, याद रखिएगा। राष्ट्रीय पंचांग को सरकारी कार्य में प्रयोग के लिए 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को अपनाया गया था। दोस्तों इस राष्ट्रीय कैलेंडर, नेशनल कैलेंडर को इसको उपयोग में कब लाया गया? 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को इसे अपनाया गया, जो कि सरकारी कार्यों में इसका यूज किया जाने लगा। इसका पहला महीना दोस्तों चैत्र का होता है। आपने सुने होंगे ना, चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, सावन, भादव, कार्तिक, अगहन, पौष, माघ। तो ये क्या है सभी आपके दोस्तों हिंदी के महीनों के नाम है। किसके नाम है? हिंदी के महीनों के नाम, जिसमें दोस्तों आपका चैत्र से स्टार्ट होता है और अंतिम महीना दोस्तों आपका फाल्गुन होता है। यह सामान्य वर्ष में 22 मार्च और लीप वर्ष में 21 मार्च को प्रारंभ होता है। आप सभी जानते हैं कि साधारण वर्ष दोस्तों जो होता है वो कितने दिनों का होता है? तीन सौ पैंसठ दिनों का। जबकि लीप ईयर होता है उसमें एक दिन बढ़ जाता है तो तीन सौ छियासठ दिन का होता है। तो सेम दोस्तों कंडीशन यहाँ पर भी लागू हुई है कि सामान्य वर्ष में दोस्तों ये 22 मार्च को होता है, जबकि लीप ईयर होता है तो वो दोस्तों आपका 21 मार्च से प्रारंभ होता है। चलिए अब यहाँ पर दोस्तों छोटी-छोटी जानकारी अब पढ़ते हैं कि भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है। आप कहेंगे कि सर आप ये क्या पढ़ा रहे हो, तो दोस्तों आपके एग्जाम में दोस्तों पूछा जा सकता है। तो आप सभी जानते हैं ये यहाँ पर दोस्तों वाद्य लिखा है, ये वाद्य नहीं है, ये मिसप्रिंट हुआ है, ये आपका बाघ है। क्या है दोस्तों? बाघ। क्लियर। भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है, राष्ट्रीय पुष्प कमल है, राष्ट्रीय पक्षी मोर, राष्ट्रीय फल आम, राष्ट्रीय पेड़ बरगद और राष्ट्रीय विरासत पशु हाथी, राष्ट्रीय नदी गंगा नदी और राष्ट्रीय जलीय जीव डॉल्फिन मछली और राष्ट्रीय मिठाई जलेबी। राष्ट्रीय मिठाई क्या है दोस्तों? आप सभी जानते हैं, जलेबी। क्लियर। चलिए अगला पॉइंट, अगला पॉइंट दोस्तों दिया गया है राजभाषा। क्या दिया गया है दोस्तों? राजभाषा। तो इस पॉइंट को दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आप लोगों को दोस्तों कमेंट में बताना है कि भारत की राष्ट्रीय भाषा क्या है। भारत की राष्ट्रीय भाषा क्या है? हिंदी है या नहीं? हिंदी भारत की राष्ट्रीय भाषा है या नहीं? आपको बस इतना यस हाँ या ना में जवाब देना है, ठीक है। और कौन सी भाषा है इसका भी जवाब आपको बताना है वीडियो के लास्ट कमेंट बॉक्स में। क्लियर। भारत की राष्ट्रीय भाषा हिंदी है या नहीं, आपको दोस्तों यस या नो में जवाब देना है। और यदि है तो क्यों है उसका कारण, और नहीं है तो, को, तो फिर कौन सी भाषा है वो, तो आपको दोस्तों ये हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। तो आज की दोस्तों जो क्लास हम यहीं तक रखेंगे, और जब भी दोस्तों इस पर एक और वीडियो आएगा जो कि दोस्तों हमारे भारतीय संविधान का आखिरी वीडियो रहेगा, वो हम आपको लेकर आएंगे दोस्तों कल की वीडियो में।
तो बने रहिएगा आप हमारे साथ। आप लोगों को कल के वीडियो में संविधान पूरा का पूरा फिनिश हो जाने वाला है और आपका दोस्तों बहुत ही जल्द नए चैप्टर में हम प्रवेश करने वाले हैं जियोग्राफी में, वो भी हम पढ़ेंगे दोस्तों, पेज बाय पेज कंप्लीट करते जाएंगे सारी बुक को बहुत ही शानदार तरीके से इम्पोर्टेंट प्रश्नों को लेकर। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास को यहीं तक रखते हैं और अगली क्लास जब भी स्टार्ट होगी तो दोस्तों राजभाषा से ही स्टार्ट करेंगे। यहीं से दोस्तों हमारी क्लास अगली क्लास स्टार्ट होगी। तो मिलते रहे हम आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद और वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाइएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को क्लास कैसी लगी और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। जो लोग हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हों तो चैनल को लाइक, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन ज़रूर कर लीजिएगा और आप लोग हमारा थोड़ा दोस्तों सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा, ताकि दोस्तों जब आप लोग इस वीडियो हमारे चैनल को सपोर्ट करेंगे तब हमें और ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा, तो हम आप लोगों के लिए कुछ बेहतर करने का प्रयास कर सकें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, शुभ रात्रि।